Guys welcome back to my two videos. तो इस वीडियो में दोस्तों लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर Hcl Tech के Q4 के रिजल्ट के बारे में। सो अभी जस्ट कुछ मिनट पहले Hcl Tech ने अपने Q4 result officially update कर दिया है। तो चलिए दोस्तों डायरेक्टली कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करते हैं, बट उससे पहले कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए इंटरिम डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है, जो कि है eighteen rupees पर इक्विटी शेयर। अब डायरेक्टली कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट को हम लोग चेकआउट करते हैं। सो, दोस्तों मैंने यहाँ पर कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट ओपन कर रखा है। सभी फिगर जो है वो रुपीज़ इन करोड़ है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग कंपनी के टोटल इनकम को चेकआउट कर लेते हैं। तो टोटल इनकम को अगर प्रीवियस ईयर का देखोगे तो 22,914 करोड़ था, जो कि बढ़कर हो चुका है 27,000 करोड़। क्वार्टरली वाइज अगर आप देखेंगे तो 26,900 करोड़ से बढ़कर हो चुका है 27,000 करोड़। तो इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो अच्छा जंप है, but Q one Q basis पे स्लाइटली इंक्रीज हुई है। अब कंपनी के टोटल खर्चे को कवर कर लेते हैं। तो प्रीवियस ईयर का एक्सपेंस जो था वो 18,500 करोड़ था, जो कि बढ़कर हो चुका है 21,800 करोड़। क्वार्टरली वाइज अगर आप देखेंगे तो 21,500 करोड़ से बढ़कर हो चुका है 21,800 करोड़। तो जैसा इनकम परफॉर्म किया है वही सेम कंपनी का एक्सपेंस भी परफॉर्म करता हुआ दिखा है। अब हम कंपनी के प्रॉफिट फॉर द पीरियड को चेकआउट करते हैं, जो कि मार्केट के अकॉर्डिंग ही आई थिंक दिख रही है। प्रीवियस ईयर का जो प्रॉफिट था वो three thousand five ninety nine crore था, जो कि बढ़कर हो चुका है three thousand nine eighty one crore. Quarterly wise अगर आप देखेंगे तो फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स करोड़ से बढ़कर सॉरी घटकर हो चुका है three thousand nine eighty one crore. तो क्यू वन क्यू बेसिस पर प्रॉफिट में डी ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन थी और वहीं कंपनी ने शो भी किया है। अब कंपनी के हम लोग ईपीएस को चेकआउट कर लेते हैं। तो ईपीएस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जंप है और क्यू वन क्यू बेसिस पे गिरावट है। तो दोस्तों ये था यहाँ पर Hcl Tech का क्यू फोर रिजल्ट। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, पहली बार सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।